अज दोस्तों हम अपने लेप्टॉप पेसुस व्योबुक S15 में यहाँ पर रैम और अप्ग्रेड करने वाले हैं तो यह वीडियो आपके लिए बहुत ही इंट्रेस्टिंग हो मैं अप्ग्रेड करके बताऊँगा अप्लाई करके बताऊँगा टुटोरियल पूरा आपको देखने को मिलेगा तो अगर इंट्रेस्टिड हो आप भी इस तरीके का कोई भी काम करने में वीडियो का इन तक जरूर देखना आपको काफी ज़्यादा इंट्रेस्टिंग लगने वाला है गाइस आप से दो साल पहले मैंने यह लैपटाप पर्चेस किया था जो कि है असुस व्योवक एस 15 अब यह लैपटाप के अगर मैं बात करो दोस्तों तो यह लैपटाप आता है आपका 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 जनेरेशन प्रोसेसर के साथ में और साथ ही आपको इसमें वन टीवी क साथ में चलाता था बहुत ज्यादा बॉटलनेक होता था ही तो जनेरेट करता यह तो साथ साथ बैटरी एफिशेंसी घट गई थी और यहां पर काफी ज्यादा दिक्कते इसमें आने लग गई थी बॉटलनेक का इश्यू मेरे को देखने को लग गया था और मेली 125 जीवी क जो साथटोर डॉटर चोजाता था तो आज इस फीडियो में मैं इस ही लेपटॉप में अपने यहां पर मेरे पास एक SSD जो की है WD की तरफ से और जो मैं RAM लेकि आया हूँ वह यहां पर तो यह सिम्ट्राइम की रैम है और यह WD की SSD है जो की WD Blue करके आती है 500 GB SSD हमया पर अप्ग्रेड करेंगे और रैम स्टिक यह मैं 8 GB की लेकर आया है जो कि इसमें लगाने वाला हूँ तो दोस्तों यह सिम्टॉनिक की 8GB की स्ट्रीक है DDR4 24 MHz वाली क्योंकि इस लैप्टॉप में वही सपूर्ट करती है तो आप अगर रैम वगर पर्चेस करोगे तो पहले एक बाद जा करके चेक कर लेना आपके लैप्टॉप को खोल गए कि भाईया किस तरीके की इसमें चीज़ें लगेंगी तो अगर आप कोई गलत आइटम ले आ तो फिर दुकान पर वापस नहीं होगा अगर आप अफलाइ 6,000 रुपए में तकरीब तो यह दूनों ही में अपलाई करने वालों आपको दिखाता हम आगे चलके किस तरीके सीनिया पर मिलता है तो फर्स्ट आपको लेप्टॉप को स्विच आप करने नहीं है और आपको लेप्टॉप की बैक साइड जाना है अगर इस मोडल की लेप सारे स्कूरूज के खोल लेते हैं एंड गाइस मेक शूर कि जब आप खोलो गे तो आप स्कूरूज को वैसे ही रखना जैसे कि रखे हुए है जिससे कि आपको दुबारा इने अरेंज करने में बहुत ज्यादा हल्प मिल जाएगी तो अपने बस कोई प्रोफेशनल वो नह को देखने को मिलता है सिम्पली आपको इस तरीके से रिमॉफ करना है और यह पीछे वाला दो बहुतना में नहीं निकाल लेने हैं तो फटा-फट इन ही भी निकाल लेता हूं मैं फाइनली हमने दोस्तों बारा के बारा पूरे सारे स्कूरू जहां पर निकाल लिये हैं अब हमें इसके बैक प्लेट को ओपन करना है मेक शियोर कि जब आप बैक प्लेट को ओपन करो तो आपके पास कोई कार्ड वगर हो जिससे कि आप इसको उठा सको फिलाल मैं इसी ब्लेट का यूज़ करने वाला हूं इसको ओपन करने के लिए तो देखते हैं कैसे होता है तो मैं एक दो बार खोल चुका हूं तब यह बड़े इसली खुल जाएगा फर्स टाइम में बड़ी मशक्कत लगे थी इसको ओपन करने में हिजाना में इस तरीके से बैक पैनल इसका जो है वो फोपन हो चूब है रख देता हो फिलालक व्लेग साइड में और यहां पर दोस्तो उस तरह के साबका जो है अ इसकी बात मैं basicly कर रहा हूं यह point आपको हटा देना है remove कर देना है क्योंकि यह बैटरी का point और बैटरी रिमुव होनी चाहे है जब यह पैसा कोई काम कर रहे होते हो तो तो make sure कि आप इस बैटरी को जो है आप से रिमूब कर चुके हो अब बैटरी रिमूब करने के लिए क्या हमें करना होता है यह जो क्लिप है यह चोटी सी क्लिप आप देख रहे हो यह आप और जूम मैं नहीं कर सकता तो आपके लिहां देखना इस क्लिप को आपको पीछे की तरफ पुछ करना है अब पीछे की तरफ मैंने इसको पुछ कर दिया उसके यह जो पूरा पैनल दिख रहा है बैटरी की सप्लाई है तो अब इसको मैं नीचे से उपर की तरफ उठाओंगा थोड़ा सा ऐसे मैं इसको उठा दूँँगा तो अब यह देख सकते हो कुछ इ सकते हुग तो यह जो आप देख रहे हो यह बंटीवी कि समें हारड डेस्क यहां पर आपको एक रैम देखने को यहन पर लेप्टॉप में यह फ्लाइशने को मिलता दिखने को मिलता है यहां पर आपका प्रोसेशर है इंटल- ai5 8.0 यह आपकी हेट region यह अएपकी हीट प यहां पर आपको यहां पर देखने को जब वो मिल जाता है तो हम यहां पर अपना यह वाला सिम्ट्राउनिक की मैंने यहां पर राम ली है अक्चली इसको मैं निकाल चुका हूं पैकट से तो इस तरीके से सिम्ट्राउनिक्स की जो है वो रैम है 8GB की DDR4 24 तो आप कोई और मत देखिया जाना अधरवाइस वो लगेगी नहीं या फिर दिक्कत करेगा आपका लैप्ताव ताब के पैसे विकार हो जाएंगे तो आप देख सकते हो 8GB DDR4 24,000 MHz की रैम है सिम्ट्राउनिक्स की तरफ से आने वाली यह मुझे पढ़ी है तकरीबन 2400 रुपे की तो इसको ल तो यह देख सकते हो इस तरीके से दवाने से यह जो लिट्स नहीं पर सैट बैट चुकी है पूरे तरीके से देख सकते हो जो दोनों साइट की क्लिप्स जो है फिट बैट चुकिए अब यह 8GB पहले सी यहांपर अब यह 8GB हमने और लगा दी तो अब यह टोटल हो चुके 16 16GB RAM अब इसकी परफॉर्मस जो है गाइस बहुत ही जादा बढ़िया हो जाने वाले क्योंकि रैम के वज़े से बॉटलनेक करता था मेरा लैपटॉप तो यहां पर अब इसको हमने अपग्रेड कर दिया है तो अभी 16GB RAM पैनल हो चुका है और यह दोस्तों SSD अपग्रेड की तो SSD है हमारे पास यहां पर WD Blue 500GB SATA M.2 इसमें दोस्तों यहां पर लगी है SATA M.2 है तो आपको यह और SSD लेके मताना NVMe लेके मताना विकास NVMe SSD इस लैपटॉप में नहीं लगती है इसमें लगती है SATA M.2 जिसकी read and ride speed तकरीवन 500 Mbps के करीब होती है तो आपको यही वाली लेनी है चाहिए WD की ले लो या किसे और यह पूर्ट आप देख सकते हैं M.2 जो SSD होती है SATA की उसके पूर्ट इस तरीके से होती है नहीं कि 2-6 होती है उसमें और जो NDME होती है उसमें एक ही कट होता है तो आपको यह ही लेनी है और को नहीं लेनी है अदरवाइस आपको दिक्कत हो सकती है तो यह चीज आप ध्यान इंस्टॉल करनी है चाहिए बूटेबल ड्राइब से इंस्टॉल कर सकते हो उसके लिए आप अधर वीडियो देख सकते हो वाट फिलहाल के लिए मैंने यहां पर सारा बैक अगर इस SSD में ले लिया है दूसरी वाली में तो मैं यहां पर इसको सिंपली रिमूव करूंगा इ इसको पकड़के ऐसे खीच लेना है तो यह देख सकते हैं इसमें पहले SSD लगी थी वह कौन सी लगी थी तो यह है आपकी तोशिबा की SSD है लोकल सी जिसकी अब यहां पर 500GB की लगाने वाले तो टोटल मजा ही आजाने वाला है और परफॉर्मेंस और स्टोरेज और स्पीड सब कुछ इसको पुछ किया हमने और पुश करते ही यहां पर लगा करके और इसको टाइट करना है क्योंकि अइसा कर देना की बार बाहर बाहर आए बस यह नट इसको रोखके रखने के लिए कि अगर लेपटाप उपर नीचे होताए तो यह जो है नट इधर उदर ना हो अब आपको यहां पर पैकिंग करने का टाइम आ चुगा है क्योंकि SSG और RAM दोनों यह अप्ग्रेड कर लिए हमने तो अब यह जो पॉइंट है इसको आप प्रॉपरली यहां पर लगा दो अब यह पॉइंट इस तरीके से यहां पर लग जाएगा तो इसको अच्छे से प्रेस कर दो आप क्योंकि यह पॉइंट अगर धीला रहा तो बहुत सारे दिक्कते आपको देखने को मिल सकती है तो इस पॉइंट को कसने के बाद आपको यह जो लीवर था यह दुबारा से अंदर की तरफ पुछ कर देना है तो देख सकते हो गाइस कि यह पॉइंट हमने प्रॉपर कनेट कर दिया इस लिवर को भी आगे सरका दिया है और इसको भी प्रेस अच्छे से कर दिया अगर यह प्रेस नहीं रहेगा कुछ भी दिक्कत हो सकती है पावर सप्लाई में तो आपको मेक्शूर करना है कि यह चीजे आप जो है इन्शूर क चेटर पटर की थोड़ी से आवा जाएगी फटा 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 वह भी कर लो तो अब आप अब हमने नेट्वर्ट लगा दी है मैं आप चेक करूंग दिस्प्ले तो आपको हलके से खूलना है क्योंकि यह हिंज जो है वह उसी के बैक से जुड होना तो मैं आप डिस्प्ले एक बार चेक कर लेता हूं और डिस्प्ले अगर आ रही होगी तो सब कुस सही है मतलब देख सकते हैं इसको फिलाल के लिए क्योंकि यह हिंज से जुड़ा और नट मेरे को कसने पड़ेंगे तब ही मैं इसको पूरा खोल सकता हूं तो इस तरी यहां लगा था वही लगाना है यानि कि अधर का उधर करोगे तो फिर वह दिक्कत वाली बात आजाए कहीं चोटा हो जाएगा कहीं बड़ा हो जाएगा तो वह चीज़ आपको मेक्शूर करनी है कि आपको इस प्रप्रब्लम का फेस्ट ना करना पड़े तो फटा-फटा- चुकी है इसमें आपको 465GB आइवलेवल इस्पेस जो है देखने को मिल जाता है और यह दोस्तों बहुत ही ज्यादा फास्ट है यहां पर एस कंपेर तो यह तो यह काफी साही चीज है यहां पर जो कि हमको देखने को मिल जाती है और अगर मैं बात करना हूं अपने रैम की जो कि हमने रैम भी अप्ग्रेड करी है तो रैम भी मैं आपको दिखा देता हूं तो यहां पर आप रैम मेमोरी देख सकते हो जो कि हमको 16GB की अब देखने को मिल जाते ही जो कि यहां पर पहले 8GB की देखने को मिलती थी इसमें सभी सिस्टम जह 2GB यूज़ कर रहा है और 13GB तो इससे कितना ज्यादा परफॉर्मेंस में यहां पर डिफरेंस आ जाएगा और आप देखें कि कुछ इस तरीके से यहां पर लिखा हुआ है कि सिस्टम जीवी रैम एविलेबल एक तो यह दोस्तों आप मेरी परफॉर्मेंस को यानि कि मैं एड़ोबी प्रीमेर प्रों लाइटरों यहीं सबुआर जब एक साथ यूझ करता था तो बहुत ही दिक्कत आती थी कई बास ऑफ्ट्ट साथा रडिय रोकी ड्य कर दो जाते थे ब्राउसिंग नहीं कर था तक मेरी प्रीमेर प्रों के दोरां तो बहुत सारी लिक्कत होती थी वह सारी प्रप्लम सब्सक्राइब करें अगर अपने लेप्टाप के स्पीड की बात करूं तो यार यह काफी ज्यादा एक दम मस्ट सा चल रहा थी एक दम फील आरा इसको चलाने में मतलब जो भी बॉटलने का मिली जो मेरा इश्यू था वह यहां पर बॉटलने का इश्यू था जो कि मुझे य सब्सक्राइब करते हैं तो यहां पर मैं आपको दिखाई चुका हूं पहले भी यार पांसो जीवी के सब्सक्राइब हो चुका है तो आप दी एक लैप्टाप अगर पर्चेस करते हो तो शुरुआत में उसमें 8GB की रैम बाला वेरेंट ले लो बाद में अगर बजट हो तो इसमें अप्ग्रेड करते हैं मेक शियो कि आपके लैप्टाप में अप्ग्रेड का ओप्शन होना चाहिए अब इस लेप्टाप में था मुझे पता था और इसलिए मैंने इसको पर्चेस भी किया था कि मैं इन फ्यूचर अप्ग्रेड कर लूँगा फाइनली वी डिडिट एंड पर्फॉर्मेंस स्टॉप नौज नो डाउट आई-फाइफ एट जनेशर बहुत तो प्रोसेसर है लेकिन उसको थोड़ी सी चीज़ा चाहिए होती वह हमने दे दी और ये बड़िया काम कर रहा है अभी तो फिलाल के लिए यही था वीडियो it आई-बर शर्ण आए वारे को संद आया हो तो वीडियों को Какर दटना चेस करना शैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना क्योंकि इस तरीके की वीडियो आपर देखने को मिलते रहता है लाल इस वीडियो में इतना हिक में उन्हें अगया वीडियो में तब तक के लिए जा झाल